ये मोहबा का प्रिसिद्ध दीएवी इंटर कॉलेज है यहाँ पर में कक्षा आठ नो दस ग्यारा बारा पांच साल तक मैंने पढ़ाई की और ये जो भवन है ये बिल्कुल उसी प्रकार है जैसे कि पहले था उस समय यहाँ के प्रधानाचारी थे मेवालाल और कक्षा आठ की पढ़ाई जब मैंने की तो लड़कों की संगती कुछ दोसी थी ती कक्षा नौ में भी दोसी संगती थी कख्षा 10 में जब मैंने पढ़ाई की, तो कुछ बिशेश गंभीरता हुई, और कख्षा 10 की पढ़ाई जो की बोड का परिक्षा, थी हाइ स्कूल, तो हाइ स्कूल बोड में यहां जो मैंने पढ़ाई की थी, तो उसके कारण पूरे यूपी बोड में मेरा अंठावनवा इस फिफ्टी एर्थ और फिर उसमें मुझे राष्ट्री ए छातिर वृति मिली तो तब वो राष्ट्री छातिर वृति मेरी जो है तब तक चलती रही तब तक कि मैंने इलहाबाद में बेचलर अफ इंजिनियर्ग पूरा ने किया तो दो साल कक्षा 11 और 12 में चातिर वृति मिली और पांस साल तक मुझे लगा थार शातिर वृति मिलती रही तर जब कख्षा 11 में जब मैं यहां पर जब था तो समय जो हमारे सेहपाटी थे तो उनका जो बिवार था वो मेरे प्रति बणा आधर का था और कख्षा 2011-12 पढ़ाई की मैंने तो इसमें जो जितने भी विजयारती मेरे साथ में थे वो इतने प्रभावित थे मेरे कारण या जो भी कारण हो कि जो सिख्चक थे chemistry की सिख्चक थे कि सनलाल जो हमारे भाई लगते हैं और जो physics के सिख्चक थे तो वो थे सर्मा जी तो उन्होंने ये बताया कि हमारा ही बैस जो है सबसे अच्छा निकला जो कि पढ़ाई में भी गंभीर थे और सिस्टाचार में भी गंभीर थे मेरे पहले जितने लड़के थे वो बहुत उधम करते शैतानी करते थे और मेरे बाद में भी जितना मतलब बैस निकला और सब सैतान निकला मेरे साथ में जो बैस था वह है सबसे अच्छा निकला तो यहां की याद मझे इसलिए आती है कि यहां मैंने पढ़ाई की थी और कख्षा 11 और 12 की पढ़ाई जो है विशेश गंभीर थी मेरी और मेरा अपनी कलास में सब सहपाथियों के बीच में एक विशेश सम्मान था और मेरे कारण वे लोग भी पढ़ाई करते थी अच्छी पढ़ाई करते थी हरे कुछना